To my channel Shikha's kitchen channel में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, घुटनों का दर्द आज के समय की सबसे बड़ी समस्या बनती जा रही है। ये समस्या केवल बुजुर्गों की ही नहीं बल्कि जवानों में भी ये परेशानी देखी जा रही है। इसका कारण है हमारे शरीर में पोषक तत्वों की कमी। इससे हमें जोड़ों के दर्द की समस्या होने लगती है, चाहे कमर का दर्द हो, गर्दन का दर्द हो, एड़ी का दर्द हो या फिर घुटने का दर्द है। आज मैं आपके साथ जो नुस्खा शेयर कर रही हूँ, घर बैठे ही आप बहुत आसानी से अपने जोड़ों के दर्द को ठीक कर सकते हैं। प्याज लिया है दोस्तों। प्याज जो होता है दोस्तों हमारी सेहत के साथ हम के लिए बहुत आवश्यक है। उसके अलावा हमारे सौंदर्य के लिए भी प्याज बहुत ही आवश्यक है। सौंदर्य की बात करें तो बालों के झड़ने से परेशान है, यदि बाल बहुत ज़्यादा टूट रहे हैं, कुछ दिनों तक प्याज का रस लगाकर देखें, बालों का झड़ना रुकेगा, न्यू हेयर ग्रोथ होना स्टार्ट होगी। ओनियन जूस हमारे हेयर ग्रोथ के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। इसके अलावा सेहत के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। प्याज अगर हम खाते हैं तो कई बीमारियों से हम बच सकते हैं। और अब हम बात करते हैं अपने स्वास्थ्य की। हमारे जोड़ों के दर्द के लिए भी प्याज का रस बहुत ही फ़ायदेमंद होता है, चाहे प्याज का रस लगाएं चाहे प्याज का पेस्ट लगाएं। तो यहाँ पर सबसे पहले मैंने एक प्याज लिया है जिसका आपको छिलका उतार लेना है। छिलका उतारने के बाद आपको इसे किसी ग्रेटर की मदद से ग्रेट करना है, कद्दूकस करना है। आप चाहें तो ग्राइंडिंग जार में डालकर बढ़िया अच्छा इसका पेस्ट भी बना सकते हैं या मेरे जैसे इस तरह से ग्रेटर की मदद से आप ग्रेट कर लें। तो प्याज का जो पेस्ट होता है ना दोस्तों, प्याज का तेल जो होता है वो हमारे जोड़ों के दर्द के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। जॉइंट पेन से आपको तुरंत ही राहत मिलेगी। तो जिन लोगों को भी अर्थराइटिस की परेशानी है दोस्तों, पुराना से पुराना गठिया की बीमारी है, वह बिल्कुल ही ठीक हो जाएगी। आप इसे ज़रूर ट्राई करें। साथ ही साथ जोड़ों के दर्द के लिए कुछ बातों का ध्यान रखें। ठंडा पानी बिल्कुल ना पिएं, फ्रीज की चीज़ें बिल्कुल ना लें और ख़ासकर ठंड के मौसम में कोशिश करें हल्का गुनगुना पानी ही पिएं। बहुत ज़्यादा खट्टी चीज़ों का सेवन ना करें। तो इन बातों का ज़रूर ध्यान रखें आप, तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। अब आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने एक प्याज को इस तरह से कद्दूकस कर लिया है और प्याज हमारे को जोड़ों के दर्द से तुरंत ही राहत दिलाता है। तो बहुत कम समय में बहुत आसानी से आप अपने जोड़ों के दर्द को बिल्कुल ठीक कर सकते हैं। और इस तरह से प्याज को मैंने कद्दूकस जो कर लिया है। और आजकल आपने देखा होगा दोस्तों, जिससे भी सुनो उसे ही आजकल जोड़ों का दर्द रहता है। पाँच में से एक व्यक्ति ऐसा दिखाई देता है जिसे हड्डियों का दर्द है। कई बार हम लोग चलते फिरते हैं, सीढ़ी उतरते चढ़ते हैं तो भी हमें तकलीफ़ होती है, हड्डियों से कट कट की आवाज़ आती है। तो हो सकता है हमारे शरीर में कैल्शियम की कमी हो। इसके अलावा आप कैल्शियम युक्त चीज़ें ज़रूर लें। कैल्शियम की कमी से भी हमें जोड़ों का दर्द होता है, तो खान पान का भी ध्यान रखें।
इस रेमेडी को बनाने के लिए जो अगली चीज़ हम यहाँ पर ले रहे हैं दोस्तों, सबसे पहले मैंने हल्दी ली है और सरसों का तेल। हल्दी टर्मरिक क्या होती है दोस्तों? नेचुरल पेन किलर होती है। चाहे जोड़ों का दर्द हो, मांसपेशियों की ऐठन हो या हमारे शरीर में कहीं मोच आ गई हो, शरीर में कहीं सूजन आ गई हो, यदि हल्दी का लेप लगाया जाए तो सूजन तुरंत ही उतर जाती है। दर्द निवारक होती है, एंटीसेप्टिक होती है, एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टी होती है हल्दी में, और ख़ासकर जोड़ों के दर्द के लिए तो हल्दी का प्रयोग रामबाण नुस्खा है। जोड़ों में कई बार हमारे सूजन आ जाती, उस सूजन को उतार देती है हल्दी। तो अर्थराइटिस के लिए तो इसका प्रयोग बहुत फ़ायदेमंद है। वैसे हल्दी वाला दूध पिएं वो भी बहुत फ़ायदेमंद है, और हल्दी का लेप लगाएं वो भी जोड़ों के दर्द के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। और इसे मैंने एक फ्राई पैन में डाल दिया है। प्याज, कद्दूकस किया हुआ प्याज, एक चम्मच हल्दी, और अगली चीज़ हम लेंगे यहाँ पर सरसों का तेल। सरसों का तेल जो होता है दोस्तों, ये भी हमें मसल्स पेन से, जोड़ों के दर्द से हमें आराम दिलाता है। चाहे जोड़ों का दर्द हमारे कमर का हो, चाहे हमारे घुटनों का हो, मस्टर्ड ऑयल या फिर आप यहाँ पर तिल का तेल भी ले सकते हैं। तिल का तेल जिसे कि हम लोग इंग्लिश में सेसमे सीड ऑयल भी कहते हैं। तिल का तेल भी हमारे हड्डियों की सूजन को कम करता है और मांसपेशियों की ऐंठन को कम करता है। तो अब इस फ्राई पैन में आपको डालना है सरसों का तेल। करीब करीब आधा कटोरी मैं इसमें सरसों का तेल डालूंगी और इसे खूब अच्छी तरह से आपको पका लेना है। छोटी कटोरी, ज़्यादा नहीं। ये देखिए इतना, क्योंकि अभी प्याज इसमें सिकेगा। और इस लेप को दोस्तों अभी आपको पकाना है, गैस के ऊपर रखना है। स्लो फ्लेम पर आप इसे कम से कम सात से आठ मिनट तक पका लें। तो चलिए तीनों चीज़ों को मिक्स करते हैं और चलते हैं गैस की ओर, और स्लो फ्लेम पर हम इस पैक को पकाना शुरू करते हैं। तो दोस्तों जोड़ों के दर्द के लिए तो वैसे तरह तरह की चीज़ें आती हैं, बहुत सारे कैल्शियम सप्लीमेंट भी आते हैं, परंतु थोड़ा बहुत आप अपने खान खाने पीने का ध्यान रखें। तिल होता ना, सेसमे सीड कहते हैं जिसे, तिल्ली, तिल का सेवन जरूर करें। एक चम्मच तिल डेली खाएं, आपके शरीर में कैल्शियम की कमी नहीं होगी। भुना हुआ चना और गुड़ खाएं, ये सब चीज़ें ऐसी हैं जो कैल्शियम की कमी को दूर करती हैं। कभी-कभी फेनुग्रीक सीड, मेथी का पानी ज़रूर पिएं, इससे भी हमें अर्थराइटिस की परेशानी से राहत मिलती है। कभी अजवाइन का पानी पिएं, कभी मेथी का पानी पिएं, कभी सौंठ का पानी पिएं, ये चीज़ें हमें वात रोग से आराम दिलाती हैं। तो स्लो फ्लेम पर मैं इसे इस तरह से सेक रही हूँ, ये देखिए। और प्याज अच्छा पकने सा लगा है। प्याज जो होता है दोस्तों, इसका पेस्ट जब हम लगाते हैं ना, बहुत से लोग तो प्याज का तेल बना लेते हैं, तेल बहुत सारा डालते हैं और प्याज डालकर उस तेल को पकाकर छान लेते हैं, परंतु यहाँ पर हम इसे छानेंगे नहीं, हमें प्याज का पूरा पेस्ट चाहिए। पुराने समय में तो दोस्तों एक उम्र में ही जोड़ों का दर्द होता था, क्योंकि हमारे बुज़ुर्गों का खान पान भी वैसा ही अच्छा रहता था, परंतु आजकल तो पाँच में से एक व्यक्ति जोड़ों के दर्द से परेशान है। जवान लोगों में भी ये तकलीफ़ देखी जा रही है। तो बहुत ज़्यादा बाहर का तेल मसाले वाला खाना ना खाएँ, बहुत ज़्यादा ठंडा सूखा खाना ना खाएँ। और जोड़ों के दर्द का कारण है खराब जीवन शैली, रात तक जागना, सुबह देर से उठना, एक्सरसाइज की कमी, शारीरिक फ़िज़िकल वर्क कम से कम करना, ये जोड़ों के दर्द का कारण है। तो ये कारगर नुस्खा जो शेयर किया है दोस्तों, यह बिल्कुल ही आपके जोड़ों के दर्द को ठीक कर देगा। जिस भी जोड़ में आपको, चाहे घुटने में दर्द है, चाहे आपको कमर में दर्द है, उस जगह पर ये प्याज, हल्दी और सरसों तेल का जो हमने पेस्ट बनाया है, इसे आपको गरम-गरम ही लगाना, ठंडा करके बिल्कुल भी ना लगाएँ, थोड़ा गरम-गरम ही लगाएँ ताकि घुटने में ये लगा रहे। और जो हल्दी है वह दर्द को खींच लेगी और आपको बहुत ही राहत मिलेगी हड्डियों के दर्द से। तो धीरे-धीरे इस पेस्ट को हल्का गरम-गरम जितना आप लोग सहन कर सकते हैं इसे लें और इसका लेप लगा लें। अब आपको लगेगा अरे कपड़े गंदे हो जाएंगे, तो आप चाहें तो किसी वेजिटेबल पॉलीथीन होती है ना जिसमें हम लोग सब्जियां लाते हैं, उस पॉलीथीन से इसे कवर कर लें, या फिर जो क्लिंग रैप होता है, अभी मैं आपको कवर करके दिखाऊंगी ताकि आपके कपड़े ख़राब ना हो, बिस्तर ख़राब ना हो। आप चाहें तो इस पेस्ट को रात को लगा लें, रात भर लगा कर रख सकते हैं, चाहे तो सुबह भी लगा सकते हैं, जैसा भी आपको जो चीज़ सुविधाजनक लगे आप कर सकते हैं। तो ऐसे लगा लिया है, ये देखिए कुछ इस तरह से इस पेस्ट को मैंने लगाया है। और अब आपको क्या करना है दोस्तों, ये ताकि या कोई पुराना कपड़ा भी आप बांध सकते हैं, यदि आपके पास इस तरह का क्लिंग रैप नहीं है तो कोई पुराना कपड़ा लें और चारों तरफ लपेट लें ताकि हमारा जो और दूसरे कपड़े हैं वो ख़राब ना हो। या इस तरह का क्लिंग रैप आता है ना जो सब्जियों को कवर करने का, ये बहुत ही अच्छा रहता है। आप इसकी जगह सब्जियों की थैली भी ले सकते हैं, वेजिटेबल पॉलीथीन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं और उसके ऊपर कोई कपड़ा बांध ले। तो दोस्तों वीडियो कैसा लग रहा है, इन्फॉर्मेशन कैसी लग रही है, कमेंट जरूर करिएगा। Shikha's Kitchen चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और जोड़ों के दर्द से राहत पाने के लिए आप इस रेमेडी को ट्राई ज़रूर करिएगा, आपको बहुत अच्छा इसका रिजल्ट मिलेगा। कम से कम पाँच छः दिन तक लगातार आप इस रेमेडी को करते रहें, आपको बहुत ही आराम मिलेगा, बहुत ही इफेक्टिव है। और ये जो हमारी नी कैप आती है, इससे आप अपने पैरों को, घुटनों को कवर कर लें।